हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग बनाने जा रहे हैं fish fry. ये हम लोग देखिए मछली, इसको मछली है, इसको हम अच्छे से तरह से साफ़ कर लिए हैं और इसमें ज़रा भी पानी नहीं है, पानी नहीं रहना चाहिए इसमें ज़रा भी। इसमें अच्छा अच्छे से इसको धो के सुखा लेंगे। और इसमें हम लोग दो चम्मच बेसन डालेंगे। दो चम्मच बेसन डाल दिए हैं। इसमें थोड़ा आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अगर आप लोगों को ज़्यादा पसंद हो तो आप लोग ज़्यादा भी डाल सकते हैं, हम मतलब थोड़ा सा डाले हैं अदरक लहसुन का पेस्ट। और ये जीरा गोल की पाउडर है, जीरा और काली मिर्च का पाउडर है, इसको भी हम लोग आधा चम्मच लेंगे। आधा चम्मच हम लोग लाल मिर्च लेंगे, थोड़ा सा तीखापन के लिए ठीक रहेगा। और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हम लोग आधा चम्मच नमक ले रहे हैं। और इसमें हम लोग आधा चम्मच हल्दी लेंगे कलर के लिए। अगर आप लोग हल्दी नहीं भी डालेंगे तो भी इसमें कलर आ ही जाएगा। और धनिया पाउडर भी आधा चम्मच ले लेंगे। और इसको और हम लोग आधा नींबू का रस इसमें डाल लेंगे। नींबू में से हम लोग सारे बीज को निकाल लिए हैं, आप लोग भी बीज को निकाल लीजिए, और नहीं तो आप लोग दूसरे प्याले में भी नींबू का रस को निचोड़ के उसका रस को डाल सकते हैं। हम लोग इसी में निचोड़ दे रहे हैं, हम अच्छा से निचोड़ के, और इसको अच्छी तरह से हम लोग मिला लेंगे। देखिए हम चम्मच से तो मिल नहीं रहा अच्छा से, तो इसको हम हाथ से ही मिला लेंगे, चम्मच से नहीं मिल पा रहा है। तो इसको हम अच्छे से अच्छे से मिला के इसको हम दस मिनट के लिए ढक देंगे। पूरा मसाले को ना हम अपने मछली में इसे इसे लपेट लेंगे एकदम अच्छी तरह से, कोई भी जगह में हम लोग का खाली ना हो। अच्छी तरह से हम लोग अपने मसाले में लपेट के और इसको ढक के हम लोग दस से पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। अगर आप लोगों के पास टाइम नहीं है, अभी बनाना है, तो आप लोग अभी भी तल सकते हैं, अभी भी ये रेडी है तलने के लिए। देखिए हमारा दस मिनट हो चुका है, हमने अपना पैन को रख दिया है गर्म होने के लिए। और इसमें हम लोग सौ ग्राम के मुताबिक ज़्यादा तेल के एकदम ऐसा नहीं कि एकदम इतना सारा तेल भर दे और डूबने ज़रूरी है मछली को, ऐसा कुछ नहीं है। हम लोग सिर्फ सौ ग्राम ही तेल लिए हैं, हमारा सरसों का तेल है। और मछली को हम लोग सरसों का तेल में बनाएंगे तो ही बहुत अच्छा होता है, उसका टेस्ट अच्छा आता है। और हम लोग और हमारा तेल ना एकदम बिल्कुल गर्म होना चाहिए, ये ज़रा भी ठंडापन नहीं होना चाहिए। एकदम हाई फ्लेम पर इसको हम लोग गर्म कर लेंगे मछली तेल को, फिर उसमें मछली को डालेंगे। अब क्योंकि अभी कम गर्म तेल रहेगा तो हमारा मछली चिपकने लगेगा। हमारा तो नॉन स्टिकी है तो नहीं चिपकेगा, लेकिन आप लोग अगर नॉर्मल कढ़ाई कढ़ाई में बनाएंगे तो चिपकने लगता है। इसलिए हम लोग तेल हाई करके गर्म कर लेंगे। और जब हम इसको जब डाल देंगे पूरा मछली को, देखिए जब हम मछली को पूरा तेल में डाल देंगे तो हम इसका मीडियम, इसका फ्लेम हम मीडियम कर देंगे, हाई नहीं रखेंगे। क्योंकि हम लोग fish fry कर रहे, fish fry बना रहे हैं ना, हमें फ्राई करके ही इसको खाना है, मसाले में तो नहीं पकाना है, इसलिए हम इसको मीडियम फ्लेम पर तलेंगे, हाई फ्लेम पर नहीं।
ताकि ये अंदर तक एकदम जूसी पक जाए, जूसी हो जाए। हम लोग हाई फ्लेम पर तलेंगे पूरा ये जल जाएगा, अंदर तक जूसी नहीं होगा। गल तो जाएगा, ये तो फिश है तो मछली है तो गल ही जाएगा, लेकिन वो जूसी नहीं होगा। इससे मीडियम फ्लेम पर तलने से क्या होगा कि हमारा मछली एकदम अंदर से एकदम गीला गीला जूसी जूसी लगेगा, अच्छा लगेगा। तो आप लोग मीडियम फ्लेम पर ही तलें। जब आपको सालन में अगर पकाना हो, ग्रेवी में पकाना है तो आप लोग हाई फ्लेम पर भी तल सकते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। हम लोग पाँच पाँच सात मिनट बाद फिर से हम लोग पल, इसको पलट रहे हैं मीडियम फ्लेम पर धीरे धीरे। और जब आप लोग नॉर्मल कढ़ाई में बना रहे हैं ना, तब आप लोग जब पलटना हो मछली को, तब उससे पहले मीडियम एकदम लो फ्लेम पर कर दीजिए, फिर तेल ठंडा थोड़ा हो जाएगा, फिर मछली अच्छा से पलट पाएंगे हम लोग। देखिए हमारा मछली एकदम एकदम तला गया है, फिश फ्राई एकदम तैयार है हमारे। इसको सर्व करने के लिए हम लोग इसको एक एक करके निकाल ले रहे हैं। एकदम ये अंदर तक गल चुका है और ये और टाइट भी नहीं हुआ, एकदम मुलायम है। ये नहीं कि एकदम टाइट हो गया है, उसको उसको मुंह में लेने से प्रॉब्लम हो, ऐसा कुछ नहीं है। एकदम अंदर से जूसी है, ऊपर से टाइट। देखिए हमारा fish fry तैयार है। अगर हमारा रेसिपी अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करिए।